तृणमूल कांग्रेस के पूर्व नेता शाहजहां शेख की गिरफ्तारी के छप्पन दिन बाद ईडी ने उसके खिलाफ जमीन कब्जाने के मामले में विशेष अदालत में 113 पन्नों की पहली चार्जशीट दाखिल की है। इसके मुताबिक शेख ने दो सौ इकसठ करोड़ रुपए की अवैध संपत्ति कब्जाई है। संदेशखाली मामले में चार्जशीट में शाहजहां के खिलाफ और के अलावा उसके भाई आलमगीर और उसके दो साथी दीदार बक्स और शिबू हाजरा का भी नाम शामिल है। सूत्रों के मुताबिक संदेशखाली में जमीन हड़पने को लेकर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी ईडी के अधिकारियों के हाथ कई सनसनीखेज जानकारियां लगी हैं। माना यह जा रहा है कि ईडी के रुख के बाद शेख को जमानत मिलने में काफी मुश्किल होगी। शेख को महिलाओं के उत्पीड़न और जमीन हथियाने के मामले में गिरफ्तार किया गया था। वो काफी समय तक छिपा रहा था। ईडी ने जमीन हड़पने के आरोपों की जांच शुरू कर दी थी। अधिकारियों को जांच में अब तक करीब 180 बीघा जमीन कब्जाने का पता चल पाया है। आरोप यह भी है कि इस तरह से उसने दो सौ इकसठ करोड़ रुपए की अवैध संपत्ति कब्जाई है। इसमें से ईडी पहले ही 27 करोड़ रुपए जब्त कर चुकी है। सूत्रों के मुताबिक इन सभी मामलों का जिक्र ईडी की ओर से सौंपी गई चार्जशीट में किया गया है।